कि दिसीजन लिया है इसमें आने का आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज के से सेसं में क्योंकि आप कुछ करना चाहते हैं इसलिए आपने सेसं में अपने आपको बनाया हुआ है तो साथिवा सबसे पहला जो पार्ट है हमारा वह है रहा है कभी गयव हो रहा है यसी थारीत यहां थानला होता चल जाता है ऐसास पर तो यही कंडीशन है हमारी तो हमारी की सुरुवात है एक ड्रीम से है क्यों कि इस पूरा सेसन जो सब्सक्राइब कर रहा है उन लोगों के लिए जिन्दिगी में कुछ पूरे करना चाहते हैं जिनके कुछ सपने हैं जिनके अंदर कुछ ambitions है क्योंकि साथियों मैं जरूर आपको बताना चाहूंगा अगर हम इस platform पे आए हैं मैं धन्यवाद देना चाहता हूं परंकिता परमिश्वर का जिसकी वज़े से उनके आसिरवास से आज मैं आपके सामने बात कर पा रहा हूं मैं धन्यवाद देना चाहूंगा आज अपने हूंगा आप जैसी प्यारी सी टीम जिसकी वज़े से आप से मिलने का मौका और इस लेविल पर पहुंचाने का काम किया है लेकर साथियों सब कुछ अगर हुआ है जिसके पीछे एक ड्रीम काम कर रहा है क्योंकि अगर सिर्फ प्रोड़क्ट लेने के लिए अगर मैं जोए लेकिन जो वेक्ती अपनी जरुवत के लिए आया है कि चलो कुछ कर लेते हैं और जरुवत पूरी हो जाएगी तो जिस दिन उस बेख्ति की जरुवत पूरी हो जाएगी दस अजार पीस जार उसको आ जाएगा वह वेक्ति आगे काम नहीं करेंगा अगर आपको और हमको ब प्रीमर है क्योंकि सपना ही है जो इनसान को हमेशा रात को जगाता है, क्योंकि बोला जाता है सपने वो नहीं होते हैं, जो सोने के सब्सक्र ändता हैं कि येस्मा अ. जास्कुरू जी तो साथियों ड्रीम सी हैं जो हमें जीवन में आगे बढ़ने की फिर्णा देते हैं अब ड्रीम क्या-क्या हो सकते हैं उन चीजों को हमें समधना पड़ेगा और ये पूरी सेसन आगे की पूरी कारवाई हमारे सपने पर डिपेंड है क्योंकि हम जिस मावल स से निकल के आएं बच्पन से लेके ना तो हमारे मम्मी पापा ने ना हमारे लिष्टेदारों ने ना हमारे टीचर्स ने किसी नहीं का कि बेटा जाओ आपको अपने जिंदिकी में जो सपना हो उसके लिए तैयारी करो वो पूरा करो नहीं हमें एक ही बाद सिखाई गई ब पुला गया था तो हमने लगा ली नोकरी बसादी भी हएं तो बाद पद पता चला कि जिंदगी में असली जंग तो सदी के बाद स्टार्ट हो तो sa AHra AHra दिखाया जाता है कि साधिक बदादी बोलता है इक तो कही नहीं जिम्मेदारियां बढ़ती है बिश्चे बढ़ते ह तो सात्यों ड्रीम ही है जो हमें इस बिजनेस में लेके आया वरना नौकरी तो हमारी चली रही थी जैसा आप सभी लोग जानते हैं काफी सारे लोग पहली बार आएं मैं 13 साल से गवर्मेंट जोब में हूँ, मेरी मिसेज भी गवर्मेंट जोब में है लेकिन आज से पौने तीन साल पहले मुझे ये प्लेटपॉम मिला और कहीं न कहीं इसमें आने के बाद मुझे लगा कि एक अच्छे पूड़ट के साथ मैं यहां पे सिर्फ लोगों से बार्त करके उन्हें इस बिजनेस के बारे में प्रमोट करके बता के यहां से एक इच्छी इंकम ली जा सकती है तो जब यह चीजे मेरे सामने आई सारी से समझाएं गई तो मुझे लगा कि यार ऐसा कैसे हो सकता है कि एक पचास जार साथ जार की नौकरी के लिए एक आईएसपी सीएस की नौकरी के लिए ग्रेट की नौकरी के लिए लोग 5-5 साल, 10-10 साल तयारी करते हैं, इतनी इतनी किताबर पढ़ते हैं, एक बैंक की नौकरी के लिए, एक बंडे की टेस्ट के लिए लोग सालों तयारी करते हैं, उसके बाद नौकरी मिलना मुस्किल है, मिलती ही नहीं है, मिल भी गई, तो जिन्दी के बाद नौ नजरन्दाज कैसे कर सब लाई कुछ ननकुश तो चल लाई कुछ ननकुश सिस्टम है जिसको समझ नहीं पारें का नका हमें समझने की जरूवत है सबने की ओ Авघ समुझने की उडिफी और जंदगी में हर इंसान अपनी पूरे परवार के सपने पूरे करता है जिन्दीगी में जो पाना चाहता है वो पाने की प्रोसेस में होता है तो उसको बहुत खुशी मिलती है तो ड्रीम के बारे में कुछ चीजे हैं जो आपको समझ नहीं पढ़ेंगी सबसे पहले ड्रीम आपको कभी ड्रीम इनसान के पूरे नहीं होते हैं इनसान गाइख सपना है कि मुझे एपनी क्योंकि अपको कुछ करना है तो इसके लिए प्लानिंग वनानी पड़ेगी फ्रासेस बनाना पड़ेगा खुद जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी for example, आपका सपना है कि मैं घूमने जाऊ तो आपको decide करना पड़ेगा कब जाएं कैसे जाएं किसको साथ लेके जाएं क्या तयारी लेगेगी सपना सपना ही रह सकता है लेकिन एक इनसान जब कही गोमने की planning बनाता है तो सबसे पहले date final करता है कि मैं किस तारीक को फिरी रहूंगा तो वो date final होती है तो सबसे पहले जो dream में कोई भी सपना आपका है उसको पूरा करने लिए जब आप उसकी date final कर लेते हैं कि मुझे ये काम किस तारीक तक करना है तो आपका goal बनना start ह हो जाता इसके बाद आपको सेट करना कब जाना है कहां जाना है क्या चाथे हैं तो आपको अपना financial goal set कर भू this बाएंसाल गोल का मतलब हैं कि आप कितना पैसे कमाना चाते हैं आपकी क्या जुम्मैदारियां कौन से राव के वार निकलना चाथे जब तक आपको पता ही नहीं होगा कि प्रक्ष्षन तो चैलेंज आते हैं जब आपकुछ बड़ा करते हैं बड़ा सोचते तो चैलेंज बहुत आते हैं और उन चैलेंज को वहीवर्थी फेस कर सकता है जिसको पता है मैं करके और एक्जामपल अगर आज हम देखें कि हमारे जतने फौजी वाई है इनके सामने कितना बड़ा चै क्यों क्योंकि वह गोली अगर इदर से निकल जाती तो काम हो जाता कान के वगल से निकल लगी मतलब आप सोबिस घंटे मौत से खेल रहे हैं आपको क्या लगता है उनका ड्रीम है यह जिम्मेदारिया परिवार जुड़ा है कि क्या करें को अफसान नहीं है लोगों के पास देखिए कि एक सपना इंसान को जिम्मेदारी इंसान को कैसी पोजीशन में माइनस टैप्रीच सब्सक्राइब करें देखिए बॉडर पे लोगों के पास बड़तालिस घंटे की ड्यूटी करते हैं लोग क्या उन्हें लाक और मिलने वहां पर सिर्फ वहीं मिलना जो आप तो जिम्मेदारी इंसान से वो करवा देती है जो इंसान करना नहीं चाहता है तो ड्रीम है अगर आपका तो आपको पता होना चाहिए आपका गोल क्या है आप क्यों कर रहे हैं यूख चार लोग मना करते हैं तर यह कहां फालत हुए काम में फस गए हो तो उसके बाद आप काम ही छोड़ देते हैं यह जानने कोसिस नहीं करते हैं कि लोग जो बोलना है वो सही है कि गलत कि मेरा ड्रीम है कि मैं आपका ड्रीम है किसी का कि बेटी की साधी करनी है तो सबसे पहले इंसान पंडे जी के पास जाता है कि वहीं बताओ बेटी की साधी करनी है रिस्ता पक्का हो चुका है तो डेट निकालो सबसे पहले इंसान वानी जाता है कि सर मैरे जॉडलू हलवाई बड़ decent की और दूड़ों यह उस में साइक लोग एंड़े कि तो आप डिसाइड करेंगे हम्य पूछते हैं सर आपका लेविल कभ और बेंड़ाय के सारो जा लगा सर देखते हैं कभ अपने गोल पूरे करेंगे नहीं इस बिजनेस के अंदर हमारे उपर डिपेंड करता है कि हमारा गोल कैसे पूरा होगा कब पूरा होगा क्योंकि यह कैल्पिलेशन चलता है हम खुद लोगों को जाके मिलके उनको प्लान दिखाके उनको जॉइन करा सकते हैं आप पांच किसी ने बीज डाला और उसकी फसल उगी है तो हमें इतना तो बरोसा होना चाहिए प्रकृति पे कि हम भी अपना बीज डालेंगे तो उगने वाला हमारा भी है बस फरक इतना है ऐसा हो सकता है कि आपके सारे बीज ना उगे लेकिन इस बात की भी कारण्टी है कोई है आपको फाइणिशल गोल बनाना पड़ेगा फाइणिशल गोल का मतलब है कि हमारे इस बिजनिस में आप आगे है तो आपको हमारा प्लान पता होगा हमारी एक से लेकर 18 लेविल है तो उन 18 लेविल के अंदर आप कौनसा लेविल कब अचीव करेंगे उससे कितना पैसा आप कमाने वाले हैं डाट इस यौर फाइनिसियल गोल आपको डिसाइड करना है कि आप कौन सा लेविल कब अचीब करें उस लेविल से क्या कितना पैसा आपको आने वाला है वो जो पैसा है उसको आप कहां लगाएंगे वह आपका मैट्रिलिस्टिक गोल हो जाएगा मतलब आपको उसे क्या खरीदना है आपको डेड़ लाग का क्चेक आएगा तो आप क्या खरीदेंगे क्या खरीदेंगे यदे अभी मेरा बासाड़े वारा लाग का च्यक का रहा है तो मेरा मैट्रिलिस्टिक गोल सेट है य Princip sub साथियों कभी मैं सोच नहीं सकता हूँ कि कभी गॉर्वर्ण जॉब में कभी ऐसा हो पाएगा लेकिन आज आपको बताते हैं खुशी हो रही है अभी जैसे डायमंड हो रहा है मैं एक बैजरी लग्जरी कार लेके आ रहा हूं 60-70 लाख रुपए की तो मुझे किलियर है मेरा फाइनिसल गोल के लिए 31 अक्तूबर 2022 मेरी डायमंड की डेट है जिस दिन मैं स्टार सफायर बनाता उससे पहली डेट फाइनल थी मैंने अपने सारे गोल्स पहले ही सेट कर ली है तो दिखाऊंगा बाद में आपको भी सेट करना है कि आप कौन सा लेविल कब अचीब करें लिए बीस दर का चेक आएगा यह फाइनिसल गोल है उससे क्या करेंगे यह आपका मेटरिलिस्टिक गोल है काँ ठीकाने लगाएंगे उसको कौन सी जिम्मेदारी में कर जा तुकाएंगी क्या करेंगी अगली चीज है पर्सनल गोल इसका मतलब यह है कि आप जब यहां काम करेंगे तो आपका पर्सनल गोल यह कि आपको लेविल करने के लिए बड़े लेविल पर जाने के लिए अपनी टेम में इंगे अगले से एक साल के अंदर कितने लोगों नहीं परणाना चाते है कितने लोगों की एमरेलिड बनाएंगे कितने Foundation प्रवाई दूल्पाइं को कि आप किस लेविल पे आप तो आपको पूरा दिन आपके पास में कल आप संडे है कंपनी बंद रहेगी लेकर फ्रेंचाइजी से अपनी आडी गिरीन कराके आज और कल दो दिन के अंदर अपना लेविल अचीव करने के लिए आप गोल सेट करिए जितने भी फ्रेसर लोग बैठें आप गोल सेट करिए आजी कि मुझे कल तक ब्रॉंच कंप्लीट करना कि डाईजर का चेक बनेगा क्या करेंगे डिसाइड करिए सबसे पहले तो उसमें से 200 रुपे की लड़ू लेकर आईए धर में परवार में रिस्तदारी में अगल बगल बांट दीजिए बोले आपको नहीं पता बोले नहीं पता जानना चाहते हैं लड़ू खिला रहे हैं आप बता हमारे घर में नौकरी लगती है लड़ू बांट ते नहीं बांट तो कथा वागबत करवाता है तो जब 20,000 की नौकरी के लिए लड़ू बांट सकते हो या 100 करोड का प्लान मिल गया ह उसके लिए एक लड़ू नहीं बनता है तो जैसे डाईजर का चेक बने बांट तो दो-चार लोग पूछेंगे वो प्रोस्पेट तयार वो ले जानना चाहते हैं में लड़ू क्यों बांट रहा हूं आ जाओ संदे को चलो तो मैं बताता हूं घर पे बुलालो आओ आपको प्लान हो जाएंगे प्लान हो जाएंगे आपका नेक्स लेवल तयार तो अब दो दिन बहुत. एक अक बना लिया याप इसके क्वे 위한 ब्रॉंज बन जाएंगे आपका पर्सनल गूल हो गया उसके बाद नेक्स आप सिल्वर कब बनेंगे उससे साड़े साथ अजार रुपे कवाएंगे उससे क्या करेंगे और उसके लिए आप तीन लोगों को ब्रॉंज बनाएंगे यह आपका पर्सनल गूल हो गया कितने गोल तीन काठ польз मैं जाए एक और आस तकह नेंग़ अगले एक साल तक आप त्धैसाल के साफाइर के गोल उंसकते और पांस साल में अब सब्याइब का गॉल बना सकते और ऑडिया सक के मेरी गोल बना सकते हैं अब सवाली आता है जैसा मेरी bend को बना सकते हैं और यह पढ़ना तो कभी अमने पढ़ाई ही नहीं क्या गोल बोल आप सब्सक्री से मेरा इसे मेरा इस नहीं हो बाबा रोमायूं की ज़लवत्ती नहीं पढ़ रही है कहीं लाइफ में करें करें किया सुत्र लगा है कितने लोग हैं जो वाकई में कामयाब होना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि हम कामयाब तो होना चाहते हैं उसको हम कामयाब मानते हैं. आप देखिए चेक करें। अब मार्केट में राज कामयाब व्यक्ति के पासłamने क्या होता कि होता हैं उसके पास अच्छी इंकम होती है उसके पास मांसम्मान होता है लोग उसकी इज़द करते हैं उसके उसके पास सारी विवस्था होती है तब ही तो हम एक व्यक्ति को कामयाब इंसान मानेंगे वरना ऐसे तो कोई भी गली में गुमराई उसको कामयाब थोड़ी बोल देंगे सब बढी हो तो मैं आपसे जांना चाहता हूँ कामयाब एके आगर आप सहमत है तो तो एक सवाल है मेरा आपसे, हम काम्याब होना चाहते हैं, तो हमें सबसे पहले यह सोचना पड़ेगा, हम अमीर और काम्याब तो बनना चाहते हैं, सिंपल सा फंडा है, हमें करना क्या पड़ेगा? तो हमें कुछ नहीं करना है, एक काम करना है, कि हम यह तो समझ लें, कि हमें अमीर और काम्याब बनने के लिए, वो करना पड़ेगा, जो अमीर और काम्याब लोग करते हैं, तो पहली चीज़ निकल के आईगी, अमीर और काम्याब लोग नौकरी नहीं करते हैं, और हम तो यारी में लगें अच्छी बात है करिए लेकिन अमीर कामयाब नहीं बनेंगे उसके लिए नौकरी के साथ आपको आपने बिजनिस को डेबलब करना पड़ेगा और क्या ओप्सन हो सकते हैं अमीर कामयाब बनने के आप लिखा हुआ है आईए देखते हैं जेरा फोर टाइप यह एपको मिलेंगे जॉब अधिक जॉआ है लेकिन जॉआ आपको क्या कामया बना सकते हैं भाइछ इंकम दे सकती है अच्छी लाइप सब्सक्राइप कम्राइब लेकिन उसके लिए हैं आंप टबल Cheese अ आप इतने पड़े लिखे इतनी डिग्री ओल्डर रहें कि कहीं से इंटरनेशनल लेविल पर आपको कॉल आने वाली है कि सर आप कहां चक्कर पढ़ गए डबलूपील के आपका तो सर यहां नासा में सेलेक्शन होने वाला था ऐसी कोई आपके अगर इंटरनेशनल कॉल आने वाली है तो तो फिर आप वेकार एडबलूपील बागए अगर आप लगता है कि आप तो सर मैं तो सर अमडी बेस डॉक्टर और एमडी बनने वाला हूं सर आप कहां सर फसा रहे हो ऐसी कोई चीज है तो बताईए आप किते लोग सेमनत हैं मेरी बास से जैसे यह सार तो आपको जॉब में क्या चाहिए डिगरी चाहिए डिप्लॉमा चाहिए उसके बावजूद भी क्या होगा कोई पता लिए तो बात बनेगी नहीं जुब में आपको पता है अगला उप्सान है अब्सि lecture । हम अपने आपको काम देके कोई दुकान आपको करोण करोड़ रुपbbles एक पड़ा श्टम बनाना पड़ेगा कोई कोई खोलना पड़ेगा लेकिने कुछ भी तरीके का कोई बिजनेस बनने खोट चाहिए जो हमारे पास है दूसरा इन्वेस्टर से मुई नहीं होते चुटर में डूसरा Purusan कमने मोच्टे को में पैसा आई नहीं तो प्रसे से प्रसा कैसे कमा यह तो सभी है तो आप चेक कर लो याप क्या चाहते हैं कितने लोगों वास समझ में आ लिए यह समागरूपी क्योंकि हमारा जो माइंड है ना मिलेनीर बनने का अरे इंसान मिलेनीर बनना चाहता है लेकिन ही माइंड डिस्टर्ब इसलिए हो जाता है क्योंकि इनसान के बैक ऑफ दी माइंड में बहुत सारी चीज़ा चलती रहती है अरे बीजनिस तो अभी ऐसा ही चल रहा है चलो कुछ और सोच लेते हैं बैक ऑफ दी माइंड जिस वेक्ति के और चीज़ा चल नहीं है यह कर लो वो कर लो नहीं होगा एक है कि के अब संधुश्य करना पड़ेगा मैं चाता क्या हूं मुझे करना क्या पड़ेगा जैसी मैं डारिट शिलिंग में आया मैं नेट्रुम मार्केटिंग में आया मैं इस विजनिस में बैक यहां मैंने देखा यां तो लोग लुग्लाइउ म कर्ण रूपर कमा रहे और जाने के लिए कुछ नहीं है option clear हो गया इससे बढ़िया कोई काम नहीं है बास बात खतम back of demand कुछ नहीं चलता एक ही चीज चलती है इस business को आगे कैसे बढ़ाना आगे चले अमीर बनना है तो वो करो जो अमीर लोग करते हैं क्या करते हैं अमीर लोग नहीं भर लोग मैं अमीर बनने क्योंकि लोग कुछ सीक्रेट जानते हैं क्या जानते हैं क्या सीक्रेट है वो थोड़ा से समझ लेते हैं सीक्रेट क्या है सबसे पहला सीक्रेट है टाइम लीवरेज आम इंसान अमीर क्यों नहीं बनता है अच्छा बिजनिस बना लेता है अच्छी नौकरी लग जाता है लेकिन जहां से सुरू करता है वहीं पर आ जाता है करण क्या है कि हम लोग कुछ भी कर ले हम एक्टिव इंकम में लगे रहते हैं जैसे फॉर एक्जांपल हमारा दूद क काम है हम अच्छा पैसा कमा रहें दूद बेच के दूद को लोगों को देखे एक लाख रूप महीने कमा रहे हैं खीक है अभी मेरे ग्रिस्तदार है वो दूद का काम करते थे अच्छी इंकम थी गाड़ी भी लेली घर भी बनवा लिया बहुत कुछ कर लिया लेकिन हुआ क्या कि उनको फैंबली में किसी को प्रॉब्लम हो गई उनके इलाज के लिए उनने एक दो महीने बंबई रुकना पुड़ा बंबई वहां इलाज करा रहे तो जब दो महीने बाद वो लोटे तो उनका जो बिजनेस था वो जीरो हो गया उनके कस्टमर जो थे वो कहीं सिफ और हम नहीं करेंगे तो इंकम नहीं है और हम लोग सामाजिक प्राणी है पारिवारिक प्राणी है हम लोग परिवार को बहुत महतों देते हैं समाजिक काम को महतों देते हैं तो ऐसे जीज़े हो ही जाती है कभी कभी के हम अपने काम पर टाइम नहीं दे पाते हैं और जैस कर सकते हैं आप भी कर सकते हैं लेकिन रतन टाटा के पास में आज बहुत बड़ा एंपायर है उनके लिए आज एक लाख लोग उनके साथ में काम करते हैं उनकी कमपनी में तो क्या हो रहा है कि वो लोग अपने लिए यह 8-8 गंटे काम कर रहे हैं सेलरी के लिए लेकर रतन टाटा के लिए 8 लाख गंटे डेली काम होता है टाइम लीवरेज हो रहा है अब आप ही चेक करिए कि हमारे लिए कितने लोग काम कर रहे हैं कोई नहीं हम ही किसी ने किसी के लिए कर रहे हैं हमारे लिए तो कोई काम नहीं कर रहा है तो हमारे पास क्या ना टाइम लिवरेज नहीं इसलिए हम कभी काम्याब नहीं हो सकते अमीर नहीं बन सकते जो काम कर तो आपको टाइम लीवरेज की पावर कब मिलेगी आपको टाइम लीवरेज को समझना पड़ेगा आपका टाइम आपकी जिंदगी में लीवरेज कैसे होगा वह एक ही तरीका है या आप बिजनेस खुद का खड़ा करें या फिर आप नेट्वर मार्केटिंग करें आज महागरु जी के पास लाग रुपई की इंकम आ रहे हैं माइपाल महागरु जी के पास 70-70-70-70-1 रुपई महीने आ रहे हैं क्यों क्योंकि आज 12-15 लाग की टीम ह है टाइम लीविरेज हो गया साथियो इस बिजनेस के अंदर माइंड सेट करिए लोग आते हैं चार चीज़े समझाते हैं कोई बोलता प्रॉपर्टी डिलिंग कर लो कहां जब कंपनी फंपनी के चक्कर फस गयो उससे पूछ ले ना भाई टाइम लीविरेज मिलेगा जब नहीं पता तो आजाओ मैं समझाता हूँ कौन से चुड़िया का नाम है उस बैक्ति को लागे नेट्वर्ट में अपने बिजनेस में जॉइन करा हूँ समझाओ कि भाई या तो प्रॉपर्टी एक बार बेचोगो तो एक बार पैसा आएगा दुबारा फिर पैसा का च नेक्स्ट फ्रीडम देगा यही धरती का एकलोता है कैसा काम है नेटवर्क मार्केटिंग डारेट सेलिंग जो आपको स्कता है मार्केट में अगर कोई डॉक्टर साहब है और वह ज्यादा पैसा कमाना चाते हैं और अमीर बढ़ना चाते हैं तो एक ऊस्पिटल है तो चार और बढ़ा काम करना चाहते हैं तो उन्हें और विजी होना पड़ेगाे मार्केट में और आगला कर दो ओर दो बैटेंगे एक से दो यहां बैठेंगे 3-4 यहां बैठेंगे मतलब एकदब मसीन बन गए सुबह डॉक्ट आप यहां मिलेंगे साम को यहां मिलेंगे यहां फिल मिलेंगे गूमना क्या होता है को से चड़िया का नाम है फ्रीडम क्या होती है पता नहीं मसीन बन गए है सुबह से निकल रहे साम को इधर मरीज इंतजार कर रहे हैं इधर मरीज इंतजार कर रहे हैं जाते हैं यहाद टिवर ने जटा है कियों कि आपकी टीम खड़ी होती यह देवलब हो जाते हैं यहाद यहाद की आपके अचीवर बढ़ जाते हैं एक समय यह था 2020 में में टॉपाज बना था जो है आज मेरी तो पाज रूवी स्टार जो यहां से जिम्मेदारी ले रहे हैं तो कहीं न कहीं जैसे जैसे आपकी टीम में ये ग्रोथ आईगी जैसे से टीम में लोग आगे बढ़ाएंगे पैसे कमाएंगे आप फिरी होंगे freedom मिलेगी आपको तो business आपको freedom देता है business आपको leverage देता है लेकिन market में business आप करने के लिए इस तरीके का time leverage देने वाला business ये business नहीं कि हमने मुंख फली का ठेले चार लगवा लिए वो अपने आटो लगवा दिए बिजनिस वो होता है जिसमें कम से कम आपके लिए 500 से 1000 लोग minimum काम करते हो आपके डाउन में मार्केट में 500 लोगों से काम कराने के लिए पचास करोड़ की फैक्टरी 500 करोड़ का होटल खोलना पड़ेगा जो और किसी के बसकी बात नहीं है पर चुनी की दुकान खोले ना कोई business नहीं है साथियो वो self employed है तो freedom चाहते है time leverage चाहते है यह सीक्रेट बिजनिस के इसलिए कि अडानी का नेट वर्थ पिछले एक साल में कितनी गुना बढ़ गई दस गुना मतलब बिजनिस के अंदर ग्रोथ की अपार संबावनाएं नौकरी के अंदर अगर आप की तनका पचास जार है तो ऐसा कभी नहीं हो सकता कि अगले साल एक लाग हो जाए दो लाग हो यह सर लेकिन बिजनिस के अंदर बिजनिस के अंदर अपार संबावना होती है क्योंकि बिजनिस मैं अपनी बात करूं मार्केट में तो हो रहा है वह ही रहा है मैं अगर एड़ेवलोपेल की बात करूं जो मैं आया जीरो से स्टार्ट किया नमबर 2019 जर संब्साइब कर देर हजार भी आए फिर महीं के फटास जार ऑए एक लाग भी आया दो लाघ भी आया और अभी जब से 2022 लगाया अ अ तब सर्टिक जो अवरेज इंकम आ रही है महीने की जो हो इंकम मेरी 2,68 रुपे row आ कर पो가요 होनी चाहिए कभी नहीं सोचा था ऐसा भी हो सकता है बताऊंगा कैसे हुआ उसके लिए क्या किया गया वह का पार्ट है आप कैसे करेंगे यह सिर्फ अभी वह बातें चल रही है तो सीक्रेट से कि चार लोग मना कर देते हैं वेकार काम है फस गए तो होता है आपका का होता है फ्रीडम मिलेगी क्या होता है यह क्या होता है लोगों से कूछ ओ नहीं सहां नोट करो बहुता है तो जब लोग आपको मार्केट में मिलते हैं तो हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यह है कि हम लोगों से बात करते हैं तो लोग बोलते हैं का फस गए हो और हम ऐसा लगता है कि हम जलत जगे आ गए नीरे सर आप कैसे अन्म्यूट हो गए ध्यान रखिए सर चलिए तो साथी हो हमें इन चीजों को समझना पड़ेगा क्योंकि बिजनेस टोटल समझाने से चलता है और समझा हो वेक्ती सकता है जो समझ सकता है मैंने पहले ही बोला जितने ही हमारे कोस्त है यह ध्यान रखो आपको जिम्मेदारी दी गई है इतने लोग यहां पर कैनिर लगा के बैठे हैं सुवह सुवह गल्ती साब रिमूव हो जाएंगे सर्थ मैं सर्थ देखना कौन है रिमूव करो ने चलिए अगली चीज क्या है मैं से रिमूव कर दीजिए जब नहीं कोई सुन रहा है तो जी मैं कुछ कर रहा हूं नेक्ट से पर्फॉर्मेंस वेस्ट रिटर्न आपको नौकरी में कितना बढ़िया पर्फॉर्मेंस कर लेना हां सॉल बगेरा मिल सकती है सीड बगेरा मिल सकती है लेकिन तनखा नहीं बढ़ेगी अगर आप चाते हैं कि मैं मैंनत करूं और मुझे वो इससाब से रिटर्न मिले मेरी जरुवत में मैंनत करने के लिए तैयार हूं पर मुझे अपने जिंदगी में अपने परवार के लिए अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए रिटर्न चाहिए तो जो लोग बिजनेस और अमीर और कामयाब बनते होंने पता होता है कि मैनत करूबा तो रिटर्ण मिलेगा और रिटर्ण सिर्फ बिजनेस में मिलता है आज आप ज़्यादा मैनत करेंगे ज़्यादा प्लान दिखाएंगे यहाँ पर किसी से काम्याभी आप से यह नहीं पूछती है, आप कितने पड़े लिखे हैं, कितने समझदार हैं, किस बैग्राउंड से आए, कोई मतलब नहीं है, यहाँ पर वो काम्याभ होता है, जो ज़्यादा लोगों से मिलता है, ज़्यादा प्लान दिखाता है, ज़्या नहीं है आपके सांके मेड़ मैंने बढून करते एंग उसके लिए काम नहीं प्रफॉर्म करें कहां की जरूट पर कांग कर रही है लेकिन इस video था हम वड़क्ट लोगों को दे के अनकी मदद करके अपनी जुन्धगी में क्या कर सकते है और जो लोग हमारे साथ में इस process में साथ देने के लिए तैया है अपनी जिन्दगी बदनने के लिए सपunnete पूरे करने के लिए तयार है वो यहाँ पर इस हज़ता को आगे बढ़ाने के लिए पुड़ेट को प्रमोट करने के लिए कंपनी को प्रमोट करने के लिए साथ देने के लिए तयार है वो लोग यहाँ पर अपनी परफॉर्मेंस दे रहे तो कितने लोगों का सिक्रिट समझ में आया कि जितने लोग अमीर और कामयाब डिजनिस छोड़ते नहीं है अगर किसी का बिजनिस जीरो हो जाता है मार्केट के अंदर बड़े बड़े बिजनिसमेन देख लेना लोकडाउन में बहुत लोगों का बिजनेस खतम हुआ लेकर जो बड़े बिजनेसमेन थे उनके दिमाग में एक बार भी नहीं आया किलाव में नौकरी करनो उनको पता है सीक्रेट बिजनेस का कि आज बिजनेस किसी कारण से कोरोना की वज़े से कोविड की वज़े से डाउन हो गया जीरो हो गया वो करेंगे दोबारा बिजनेस करेंगे किसी कि नौकरी नहीं कर सकते क्योंकि लोगों को पता है क्योंकि नौकरी करके ना तो टाइम रइल लीवरेज मिलेगा ना फ्रीडम मिलेगी ना लौकरी में ये से बाता कि है ज리र मैं हम एक और बार नहीं निकल पा रहे हैं ही दूसरी बात है रिखा- आज मार्केंकियर के अंदर सब मालिक बनना चाहते है लेकिन करना सब नौकरी चाहते सात्यों में जाना चाहता हूं कि अध्य करता था स्वर्ग में सब जाना चाते हैं मरना कोई नहीं चाता तक कैसे पॉसिब Hij candidate जाना तो मरना पडए गार्श व्हार मेरेम क्भी उपड़ेगा जो सच्छ सब्सक्राइब लगा के जो सीक्रिट अपरी जिंदगी में एड़ करते हैं टाइम लीवरेज फ्रीडम मुल्टिप्लाई पर्फॉर्मेंस वह मौका आपको एड़लू पील में मिल चुका है कि आप इस मौके को पहचानने के लिए तैयार है यह सिर्फ यास गुरू जी तो बहुत-बहुत स् सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा कि हम कर क्या है तो सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा कि हम कर क्या रहें किया है वर्क हमारा है क्योंकि जब तक हमें यही नहीं पता है कि हम कर क्या रहे हैं तो फिल कैसे बात बनेगी तो किते लोंग जानना चाहते हैं यह सब्सक्राइब है चलिए तो सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा लोग बोलते हैं वो नेट्वर्क मार्केटिंग कर रहे हो बोले आप जानते हो तो लोगों से डरा नहीं करो लोग आप से जल्ती से पूछे अच्छा वही काम तो नहीं कर रहे हो वो एक के नीचे दो लगाओ दो के नीचे चार लगाओ फिर चेन बनाने वाला काम होता है वही कर रहे हो क्या तो आप डर जाते हैं रहे इसे तो सब कुछ पता है उसे कुछ नहीं पता है तो आप उनसे दो में साबने वाले को बोलने का मौका दो कुछ नहीं जानता हुट नहीं जानता है कि एक के नीचे दो फसाने पड़ते बस फिर आप बताओगे सरा मैं बताता हूँ आपको पास सिर्फ इंफॉर्मेशन नॉलेज नहीं है network marketing एक्चुली है क्या इसको थोड़ा से समझते है network marketing एक marketing की strategy है जिसमें company प्रोडेक्ट और services को लोगों तक पहुचाती है वह भी जल्दी इस strategy में काम करने से company को क्या फायदा होता है सबसे पहला काम company को network marketing में direct selling में काम करने से पहला फायदा होता है इससे company को अपने प्रोडेक्ट को लोगों तक पहुचाने के लिए add नहीं करना पड़ता है तो company का investment है वो कम हो जाता है क्योंकि addification में टीवी पे अखवार में बहुत बड़ा पैसा एक्टरों को करोड़ रुपे दिये जाते हैं वो पैसा बहुत बड़ा investment है जो market में लोग दाइड करते हैं यह करोड़ रुपे लेते हैं तो जब कोई वेक्टी डारेक्ट सेलिंग में आती है कोई company डारेक्ट सेलिंग में आती है तो उसका यह एक खर्चा बच जाता है दूसरा डारेक्ट लिंग अंदर एक खास बात हो रहे हैं कंपनी पे आफटर सेल पोड़क्त पहले बिकता है हम कंपनी में पहले ऍाइडी लगाते हैं पैसे डालते हैं कंपनी प्रॉडक्त हमें बाद में देती या फिर हम ना चाहेंगे इस concept को कि concept अधारी पर नहीं चलता है इसलिए बिजनेस ये concept ये इंडस्टी कभी भी परिसान नहीं होगी संकट में नहीं आएगी बड़े-बड़े दुकान बड़े-बड़े बिजनेस्में जिन्हों ने अधारी पर काम किया है आगे चलके फेल हो गए कितलो कितने लोगों को आप company उसका store खुलवाएगी ये एक city में खुलवा सकते हैं लेकिन अगर आप सोचो हमारे पास एक pen है हमने 10 लोगों को बताए कि ये pen बहुत अच्छा है इसके ये फाइदे है दस लोगों ने उसका यूज किया अच्छा लगा दस लोगों ने कुछ नहीं किया महीने बर में 10-10 लोगों को बता दिया वो pen 100 लोगों तक पहुँच गया अगले महीने वो 100 लोगों ने इस pen के बारे में यूज किया अच्छा लगा दस-दस लोगों को बताया हजार लोगों तक पहुँच गया अगले महीने वो हजार लोगों का अपने कि नहीं दस-दस लोगों को बताया पैन दस-दस अजार लोगों तक पहुँच गया और अगले महीने दस अजार लोगों ने दस-दस को पैन के बारे में बताया तो पैन का प्रमोशन एक लाख लोगों तक पहुंच गया मेरा आप से सवाल है कि चार महीने में कोई भी कंपनी को भी प्रॉडट्ट एक लाख लोगों तक पहुंचा पाएगी लोगों का क्या फाइदा है हमारा आपका क्या फाइदा है आईए बताते हैं इसके बारे में भी हमारा फाइदा यह हमें टेस्टिट किया हुआ प्रूफ किया हुआ एक बिजनिस मिल जाता है क्या किया हुआ टेस्ट किया हुआ क्योंकि कंपनी प्रॉडट्ट बना रही है टेस्ट करा हमने प्रॉडट्ट यूच किया टेस्ट किया अच्छा लगा यानि कि टेस्ट हो चुका है हम पिल्ल लिए भी तो नहीं लोग पैसे कमा रहे हैं कि अपने विजनेस में działाओं लिली लिया कर रहे हैं लेकिन दीरे दीरी दीरे दीर आसायथ आपको समझने कोंद कर रहे हुगे विजनस टेस्ट किया हुआ, प्रूफ किया हुआ विद पैसिव इंकम एक समय ऐसा आएगा, जब आप बिजनस में कुछ नहीं करेंगे फिर भी आपको पैसा आएगा, दिसको बोलते हैं, पैसिव इंकम, आज इस चीज के लिए पैसिव इंकम आरेगा, यह फाइदा है डारिक शैलिंग में, नेटवरक मार्केटिंग में, मार्केट में कोई भी बिजनस, अगर आप करते हैं, तो बिजनस करते हैं, तो इस्टॉक करना पढ़ता है, लोगों के सैलरी देनी पढ़ती है, उसका इस्ट्राफेक्चर तयार कर करना पड़ता है कि तो बास समझ पारें यह सैंट लेकिन नेटबॉक मार्केटिंग क्या है मैंने आपको बताया यह स्टेटजी यह यह यहां भी क्या है क्योंकि पैसा तो कि बिजनेस करने से आएगा ना जब प्रोड़ेक्ट सेल नहीं होगा प्रोड़ेक्ट का प्रोड़ेक्ट का प्रोसेस नहीं होगा तो घर से थोड़ी कोई कंपनी देगी तो नेटवक मार्केटिंग में सिर्फ यह है कि हम एक प्रोसेस में सामेल हो जाते हैं प्रोड़ेक्ट कंपनी बना रही है लोगों के इसकी जरुवत है हम उस system में सामेल होके लोगों तक product पहुँचवाने में लोगों को product promote करने में help करते हैं एक system के मार्दयम से और हम यहां से network marketing के तुरू लोगों की जरुवत पूरी करते हुए लोगों की help करके यहां से एक अच्छी income ले सकते हैं एक अच्छी income इसलिए network marketing में आती है क्योंकि आपको time leverage मिल जाता है फिर वही बात आ रही है कि market में भी लोग business कर रहे हैं लेकिन किसी दुकंदार के घर के बार ओड़ी नहीं खड़ी है बड़ी बड़ी दुकार ने है कि नहीं हाथ खड़ा करके बताएं तो हम network marketing का business अब करते हैं तो हमारे साथ time leverage जुड़ जुड़ जाता है फ्रीडम जुड़ जाती है लेकिन जैसे हम network marketing में mindset करते हैं करने का तुरंत हमारे घर वाले हमारे दोस्त हमारे मिलने वाले हमारे जान पहचान के बोलते हैं तो कहां फालतू के चक्रम फस गया रहे बचो network marketing अरे यह तो illegal scheme होती है अरे यह तो एक के नीचे दो बनाने वाले फालतू के काम है पहले भी किये थे कितने लोग बरबाद हो गए सब कुछ हमने समझाया सब कुछ बताया मामला ही खराब हो गया क्यों क्यों आज मार्केट में बहुत सारी ऐसी इल्लीगल कंपनियां इल्लीगल इसकी इल्लीगल चीजें चल रही हैं जिसकी बज़े से हमें हमारे लोगों को हमारे परिवार को ऐसा लगता है कि लिड़का गलत चक्कर फस गया है हमारी बेटी हमारी बहु गलत चक्कर फस गई है तो सबसे पहले आपको आज ही समझने की जलुवत है कि नेटवर्क मार्केटिंग और इल्लीगल स्कीम में अंतर क्या है नेट्वर्क मार्केटिंग के अंदर हमें प्रोड़क्ट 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 करना होता है लेकिन इल्लीगल चीज होती है उसमें आवा बीची जाती है NET o Под Tuesday कि शша है लेकिन ज फ烟 काम रहा होगा वहां बड़ी इनुवेस्टमेंट की बात होती पैसे दू पैसे लगाओ कितना रिटन विल जाएगा NET FAR KING में सेल पे पैसा आता है यह नेट्वुक मार्केटिंग है लेकिन स्कीमों में जुडने पर पैसा आता अब कई सारी स्कीमें चलने हैं मार्केट में क्रिप्टो के नाम से बिटकोईन के नाम से जो आपको बता रही है कि कोई MD नहीं है कोई कंपणी नहीं है लेकिन करूलों कभाव मैं आपसे जानना और स्क्रीन सोट डालेंगे डॉलर में बंडे पे आउट भलाना डॉलर कि देखाना डॉलर कि देख रहे हैं आप लोग जी सार बिलकुल सही गुरुजी हाँ बचे रहना इंसे जिन्दीगी घराब हो जाएगी बही चलो कुछ समझें हम लेकिन उसके बाद भी कुछ मिट्स है तुरा दस मिन्ट में एक्स्ट्रा ले रहा हूँ आपके क्योंकि इस ऐसा लेट हो गया और हमारी बातें क्लियर नहीं हो पाई है आज का टॉपिक मुझे क्लियर करना है कु कि आप मार्केट में गए थोड़ा थोड़ा आपके मन में चलता रहता है कुछ उल्टा सीधा लेकिन लोग है लोग बोलते हैं रहे यार यह तुम वही लेकर आगे फिर वही एक के नीचे दो बनाने वाली तो लोगों को ऐसा लगता है कि जैसली एक के नीचे दो तो यह कोई प्रामिट स्कीम है साथियो सिस्टम ही ऐसा है एक डियम होता है उसके नीचे SJ होते हैं these दीम के नीचे फिर और होते यह जो ग्राफ बनता है हर जेगर regulate एक कोई हैंड होता है पिर उसके नीचे सऄड होते हैं उसके नीचे सुपरवाइजर होते हर कमपनी में देखो आपinel एक एमडी होता कंपनी का पृइंडी के नीचे सफर्वाइजर पिर नीचे और फबलेग फिर नीचे सब्सक्रारों कोई एसी सिस्टम चली नहीं सकता जिस ligne Cor49 झृहर है तो यह सकेल बनता है इस से लीगल लीगल का कोई लेना देना नहीं lif लेकिन जैसे याव गोले बनाते की जो सेफ बनता है उसका लीगल इलीगल से कोई लेना देना नहीं है लीगल इलीगल इस बात से बनता है जो मैंने अभी आपको से साथ जुड़ेंगे नहीं लेकिन आपको एक अवदारना दे देंगे आपके दिमाग में एक फॉट डाल देंगे एक निगेटिविटी डाल देंगे लगे रहो तो मैंसे ही आउनली दटॉप पीपल मेंक मनी जो उपर बैठे हैं वही पैसे कमाते हैं नीचे वाले फुट हो तो जैसे यह थौट आपकी दिमाग में डाला गया आपकी परफॉर्मेंस डाउन हो जाएगी क्योंकि आपके बैक आफ दिमाइंड ऐसा चलने लगेगा कई साथ ऐसा ही तो तीन लाख लोग कंपनी में थे माह गुरुजी दिलीप चौबे सर की आइडी साड़े तीन लाख लोगों के बाद में लगी है अगर ऐसा होता टॉप पीपल में मनी तो कंपनी में जो टॉप लोग वही पैसे कमा रहे होते लेकिन ऐसा नहीं है माह गुरुजी आये थे सामने भी लोगों ने बात करी लेकिन मुझे पता था मैं करके आ रहा हूं माइंड सेट किलीर्टी में नौलेज लेके काम कर रहा हूं इंफॉर्मेशन से नहीं मैं जब आया इस कंपनी में लगग लगग 235 का आठ लाग और का 235 ताली नहीं होने चाहिए इस बात को इस बात को दिमाग से बिलकुल निकाल दीजिए इस लोग डिस्टरब करेंगे ऐसी बात डालके आपको यह दारणा से बाहर आना है अगली दारणा लोग आपको देंगे नेट्वर्क मार्केटिंग यूज पीपुल आरे भाईया तुम कहां फस गए इन कंपणियों में तुम्हेरा जूस निकाल लिया जाएगा ऐसे और गुठली गुठली रह जाएगी जैसे आमकी गुठली निकाल लिए फेकी जाती है फिर आपको फेक दिया जाएगा को होगे ऐसे ही अरे हमने देख चिके पचास हो बहुत कंपणी आई बहुत चलीगी ऐसे बाल सपे थोड़ी हो गए हमारे सब जानते हैं कुछ नहीं होता है इन कंपणियों में यूज कर लेंगे और तुम फैक देंगे आप किसी को कोई बेखती ऐसी बात बोल दे हमारा फाइटर फ्रील्ड में जाए तो क्या लगता है आपको पोटिवेट होके आएगा चुसा हुआ हमसा है उसका मूँ देखो अरे क्या हुआ अरे जर कुछ मन पूछ अब अपलाइन भी नहीं समझ पा रहा हुआ क्या है एशा लग रहा है लुटिय डूब गई इनकी पूले सरा बस हो गया काम बस सब कुछ क्या हुआ कि अरे सर में तभी में कहूं मेरा काम नहीं चलना है बाइसाब नहीं थे उनने सभी बात बताई बाइसाब नथ पलान में आते हैं न पलान दिखाते हैं इनका काम चली है इसे चाते हैं कुछ अपडेट नहीं कर रहे हैं आप इनको क्या लग गया है कि हमें यूज किया जा rấtा ताती है उब तो कितने लोग या यूज होने के लिए तयार है यास गुरू जी यास गुरू जी तैंक यू बेरी मच यूज को साती हो पहले से हो रहे हैं पिशले 10 साल 20 साल से 50 साल से जो आयो हों हमें यूज कर रहा है एक आदम के अपलाएन आपके साथ देने के लिए अपने बच्चों कर टाइम निकालता है चोड़ता है गर चोड़ता है परवार साथ देता है और हम बोलते हैं कि यूज कर रहे हैं, किन के लिए, किन लोगों की बज़े से जो मार्केट में कुछ नहीं कर रहे हैं, दो पैसे नहीं कमा रहे हो बस हमें, गलत डैरेक्शन दे जेते हैं, हम उन लोगों की बातों में आ जाते हैं, साथ हो माइंड सेट करिए, आपको पता हो तो कभी भी ऐसे चीज़े आएंगी आपको परिशान होनी की ज़रूरत नहीं है उसके बाद कुछ लोग बोलेंगे नेट्वर्क मार्केटिंग काम नहीं करती कैसा कुछ नहीं होता तो अकॉर्डिंग टू डियसे डोजात पंदरा की रिपोर्ट है डारेक्ट सेलींग इंडेस्ट्री क्रोश्ट चथिस मिल्य जैल्जुस इन ऊसलिजुए अल्वर ट्वंटी मिल्यों पीपॉल आर कॉमिटेड यह मेरी रिपोर्ट नहीं है यह यूएसे की रिपोर्ट है अमेरिका की अगर नेट्वर्क मार सबसे इंपर्टेंट बात जो आपका दिमाग खराप परी कुछ लोग मिलेंगे सर ठीक ऐसा बढ़िया सब जुड़ गए तो मेरा काम कैसे चलेगा कुछ लोग इस बार से टेंशन में आ जाते हैं सर सब जुड़ गए तो मेरा काम अरे बैया कितनी भी स्पीड से जोड़ना आप लोगों को जिस स्पीड से आज मार्केट में समाज में लोग पैदा हो रहे हैं उसे स्पीड को आप क्रॉस नहीं कर पाएंगे आप कितने लोग जोड़ लेंगे एक मिनिट में चारजार पैदा हो रहे हैं एक गंटे में 40,000 हो रहे हैं एक गंटे में 40,000 प्लान दिखा लोगे आप हम कभी भी जल संक्या के बढ़ते हुए रेशियो को पीछे नहीं कर पाएंगे टैंसन फी रहो हम लोग वो काम कर रहे हैं जो कभी खतम नहीं होने है मामला सेट हो जाएगा कितने लोगों बात समझ में आ रही है यह सब्सक्राइब काम तो कर रहे हैं हम लोग पर माइंड में कुछ और चलना है आज के बाद माइंड में कुछ और नहीं चलना चाहिए माइंड क्लियर चलना चाहिए कितने लोगों का माइंड डाइस के लिए हो पा रहा है यह सब्सक्राइब तैंक यू बेरी मच बहुत बहुत धन्यवाद जो भी लोग आज आपके रह रहे रह गए जो लोगों कोट नहीं डिल पाया मैं रियली बता रहा हूं केवल कल की पर्मिशन है मैं स्टिक हो जाऊंग कल अपने टीम को टाइम से आज 10 मिट हम लेट हुए है कल हमारी आईडी ओपन कर देंगे 5-4 पे 20 मिट दूँगा मैं आपको 6 बजे राइट टाइम में आ जाऊंगा और कल पैनल को कर दूँगा लोग जो लोग नहीं आप आए उनसे पूछ लीजे जिंदिगी नहीं बनान का जो आपका डेली होता ही है साथ वजेवाला वह अपना सबसाथ से अपना कर लीजिए सबसे रिव्यू ले और सबी लोग मैं अपने अपने ग्रूप में रिव्यू डाल दे और थे जलसня नयूफ अपना फूरा आब आपके इंध एंडा स्प्न नुश में जी ॐत भहात भात दन्माद, विस यौल दवेस्ट, गोटार्या दन्माद।